Hello friend, welcome to friendspreparation. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं केंद्रीय विद्यालय का Periodic Test सेकंड का क्वेश्चन पेपर। ये क्लास थर्ड का क्वेश्चन पेपर है इंग्लिश का, जिसे मैं पूरा आपको एक्सप्लेन करूंगा कि किस टाइप का ये क्वेश्चन पेपर आता है, ताकि आप घर पे बैठ के अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें, प्रैक्टिस कर सकें अपने PT 2 exam के लिए। तो ये जो क्वेश्चन पेपर है 40 मार्क्स का है। यहाँ पे आपको 40 मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करना है, जिसमें आपको वन एंड हाफ आवर यानी कि 90 मिनट्स का आपको यहाँ पे टाइम दिया जाएगा। ठीक है, अब देखो जैसे ये क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा, इसमें सबसे पहले तो आप अपनी डिटेल फिल करेंगे, जैसे आप अपना नाम, roll number, date, section, day, ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट आपके लिए सबसे ज़रूरी है कि आपको ये पता होना चाहिए ये जो क्वेश्चन पेपर है किस टाइप का है, यानी कि किस किस पोर्शन से आपके लिए क्वेश्चन में, क्वेश्चन पेपर के अंदर क्वेश्चन फ्रेम किए जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपका ये रीडिंग वाला पोर्शन है। इस रीडिंग पोर्शन के अंदर आपके लिए एक पैसेज होगा जिसको पढ़ के उसके अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे उसका आंसर आपको लिखना होगा। उसके बाद जो आपकी जो टेक्स्ट बुक है जिसके अंदर आप स्टोरी और पोएम पढ़ते हैं, तो प्रोज पोएट्री, तो उसके एंड में जो क्वेश्चंस होते हैं वो यहाँ पे पूछे जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट आपका ग्रामर का पोर्शन है, यहाँ पे 10 क्वेश्चंस होंगे और हर एक क्वेश्चन के 1 मार्क्स आप कह सकते हो, तो ये वाला पोर्शन आपका आने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट आपका क्रिएटिव राइटिंग यानी कंपोजिशन वाला पोर्शन है, जिसमें आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे और उस बेसिस पर आपको 5 सेंटेंस या 10 सेंटेंस में आपको आंसर लिखना होगा। उसके नेक्स्ट आपका ये स्पेलिंग वाला पोर्शन होगा, जिसके अंदर स्पेलिंग बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और बिल्कुल एंड में आपका होगा हैंड राइटिंग वाला पोर्शन, जिसमें आपको एक पैसेज दिया जाएगा, उसे दोबारा आपको रीराइट करना होगा कर्सिव राइटिंग में, और आपकी हैंड राइटिंग कैसी है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ मार्क्स दे दिए जाएंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं रीडिंग वाले पोर्शन के साथ। जो रीडिंग वाला पोर्शन है ये आपके स्क्रीन पर है। हो सकता है आपको ये क्वेश्चन पेपर देखने में थोड़ी दिक्कत आ रही होगी, क्योंकि भी ये ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, इसके स्कैन किया गया, थोड़ा प्रिंट आउट से लिया गया क्वेश्चन पेपर है, तो थोड़ी क्लैरिटी जहाँ पे भी नहीं होगी, मैं आपको रीड करके अच्छे से अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, तो देखो जैसे ये रीडिंग वाला पोर्शन है, इसके अंदर आपके लिए पैसेज है और क्वेश्चन ये है आपके लिए कि read the passage given below and answer the following question. तो सबसे पहले तो आपको इसको रीड करना है और रीड करने के बाद आपको इसके बेसिस पे जो क्वेश्चंस होंगे उसके आंसर लिखने होंगे। चलिए पढ़ लेते हैं। There was a mother tiger and her small tiger cub. They lived near a river in a shadow jungle. When the sky was dark, the mother tiger hunted for deer and pig. When the sm-, when the langur monkey, monkey saw her, he called a loud harsh call, watch out, a tiger is coming. इसके अंदर, इस पैसेज के अंदर आपको मदर टाइगर और मदर टाइगर के अलावा आपको यहाँ उसका जो बेबी टाइगर है, यानी कह सकते हो कब के बारे में एक इन्फॉर्मेशन दी जा रही है कि ये लोग एक जंगल में रहते हैं और ये जंगल कहाँ पे लोकेटेड है, रिवर के नियर लोकेटेड है। अच्छा, जब भी स्काई में डार्क हो जाता है यानी कि अंधेरा होने लग जाता है, तो मदर टाइगर हंट के लिए निकलती है और वो यूजली वो डियर को और पिग को हंट करती है ताकि उनको मार के खा सके। अच्छा, अब ये सारी चीज़ें जब लंगूर मंकी जो है वो देखता है तो वो क्या करता है, लोगों को अवेयर कर देता है कि जो टाइगर है वो आ रहे हैं सबको हंट करने के लिए, यानी कि लोगों को बच, लोगों का मतलब यहाँ पे जो बाकी जो एनिमल्स हैं उनको अवेयर करने के लिए जो लंगूर मंकी है वो बहुत तेज आवाज में सबको चिल्ला चिल्ला के बताता है कि watch out a tiger is coming, tiger आ रहा है, थोड़ा सा बच के रहो, संभल के रहो, कहीं तुम्हें मार ना दे, ठीक है, यानी कि सबको अवेयर कर देता है, ठीक है। तो ये हमने पैसेज रीड कर लिया। अब इसके बेसिस पे आपके लिए क्वेश्चन है, जैसे ये क्वेश्चन नंबर वन है। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि where did mother tiger and her small tiger cub live, ये लोग रहते कहाँ थे। तो वो सबसे पहले जो फर्स्ट सेंटेंस है इसी में आपको आंसर दे रखा है, दे रखा है कि ये लोग कहाँ रहते थे। तो जैसे आप इसे पढ़ेंगे, there was a mother tiger and her small tiger cub, they lived near a river in a shady jungle. तो आप यहाँ लिख सकते हो, यहाँ सेकंड सेंटेंस में जैसे एक कंप्लीट आंसर आपका वन सेंटेंस में हो जाएगा। जो सेकंड सेंटेंस है आपका, they lived near a river in a shady jungle, जो अंधेरा जैसा वहाँ पे शेडो जहाँ होता है ऐसे जंगल में दोनों रहते थे, ठीक है। तो इसका आंसर आप लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए सेकंड क्वेश्चन, और सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि what did mother tiger hunt when the sky was dark. जब अंधेरा हो जाता है, ठीक है, जब रोशनी कम हो जाती है तो मदर टाइगर किसका हंट करती है, ठीक है। तो जैसे आपने यहाँ पे पढ़ा है कि पिग का हंट करती है तो पिग लिख सकते हो, और डियर का हंट करती है तो डियर लिख सकते हो। तो ये टू डिफरेंट एनिमल्स के आपको नेम गिवन है, डियर एंड पिग। तो ये डियर एंड पिग के अपने आंसर में आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप सेकंड क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट आपके लिए थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है what did the langur monkey do when he saw a tiger. जब भी वो टाइगर को देखता है तो वो लंगूर मंकी वो क्या करता है, तो जब भी वो उसे देखता है तो क्या करता है, लोगों को अवेयर करता है, बहुत तेज आवाज में चिल्लाता है। He called a loud harsh call, और क्या बोलता है, watch out a tiger is coming. तो यहाँ पे अपने आंसर में लिख सकते हो कि langur, when the langur monkey saw her, यानी कि हर का मतलब यहाँ पे टाइगर है, he called a loud harsh call watch out a tiger is coming, यानी कि जो पूरे सेंटेंस को आप यहाँ लिख देंगे अपने आंसर में तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपके लिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, जो कि ये नीचे आप देख सकते हो ये वाला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि find out two naming words from the passage. देखो इस पैसेज के अंदर जो नेमिंग वर्ड आप देख रहे हैं उसे आपको लिखना है। तो जो एनिमल्स के नेम है वही आप लिख सकते हो, जैसे मंकी आप मिल रहा है, लंगूर मंकी, ये भी आंसर में लिख सकते हो। टाइगर मिला हुआ है आपको, टाइगर भी लिख सकते हो। तो बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, इसके अंदर आप टाइगर और लंगूर मंकी अपने आंसर में लिख सकते हो। इसके अलावा बाकी जो डिफरेंट एनिमल्स हैं उनके नाम भी आप लिख सकते हो आप अपने मर्जी के अकॉर्डिंग। देखो यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स के नेम आपको गिवन है, किसी भी दो के लिख दो, चाहे तो आप मदर टाइगर उसका लिख सकते हो, लंगूर मंकी लिख सकते हो, पिग एंड डियर इनका भी लिख सकते हो, ठीक है। दो ही लिखने हैं, सारे सारे के सारे लिखने की जरूरत आपको नहीं है इसके अंदर। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि find out two pronoun words from the passage. इस पैसेज के अंदर जो प्रोनाउन वर्ड है हमें वो लिखना है। प्रोनाउन वर्ड का मतलब ये, जब भी हम नेमिंग वर्ड की जगह अब दूसरे जो हम यूज करते हैं जो वर्ड उसे लिखना है। तो जैसे अब यहाँ पे जो टाइगर है, टाइगर के लिए यहाँ पे कौन सा वर्ड यूज किया गया, मदर टाइगर के लिए हर वर्ड यूज किया गया, ठीक है। तो हर तो आपके लिए क्या हो गया, एक नेमिंग वर्ड हो गया की जगह यहाँ पे यूज किया जा रहा है, यानी प्रोनाउन वर्ड हो गया एक, तो आप ये लिख सकते हो। अच्छा, इसके अलावा जो वैसे दे, दे वर्ड जो है, दे का मतलब यहाँ पे क्या है, मदर टाइगर एंड जो कब है, ये इन दोनों के लिए क्या यूज किया गया, दे का यूज किया गया, तो दे एंड हर ये आप लिख सकते हो फिफ्थ क्वेश्चन के आंसर में, यानी कि ये क्या है, प्रोनाउन वर्ड है। तो यहाँ पे हर भी यूज कर सकते हो अपने आंसर के लिए, और हर के अलावा आप क्या कर सकते हो, दे यूज कर सकते हो अपने आंसर के लिए। तो इन दोनों वर्ड को आप अपने आंसर में लिखेंगे तो आपका ये जो फर्स्ट पोर्शन है, ये रीडिंग वाला पोर्शन, इसके फाइव के फाइव क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट है आपका राइटिंग वाला पोर्शन। तो राइटिंग पोर्शन के अंदर जो आपने स्टोरी एंड पोएम पढ़ा है अपनी एनसीईआरटी बुक के अंदर, उस बेसिस पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इसके अंदर। फर्स्ट क्वेश्चन है, what did the tiger cub catch catch one night. एक रात की बात है जब वो जो छोटा बच्चा था, टाइगर का जो बच्चा था, उसे रात को क्या मिला था, ठीक है, तो उसके बारे में आप बता सकते हो। तो जैसे आप यहाँ पे ये क्वेश्चन है, ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर जैसे आपने स्टोरी पढ़ी थी, स्टोरी के अंदर जो टाइगर के बारे बारे में पढ़ा था उसके अकॉर्डिंग आप आंसर लिख लोगे। उसके बाद नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि why did he why did the child go with the puppy. जो आपने चाइल्ड और पपी वाली जो स्टोरी पढ़ी है, पोएम पढ़ा है, ठीक है, उस बेसिस पे आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो कि जो ये जो चाइल्ड है वो पपी के साथ क्यों चला गया था, उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो टू मार्क्स का क्वेश्चन है, तो टू सेंटेंस में आप आंसर लिख लेंगे। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है do you think the baby sister is silly is silly really silly. जो आपने ये जो my silly sister my silly sister वाला जो स्टोरी पढ़ा था उसके अंदर से क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो बेबी सिस्टर है, यानी कि जो लड़का था उसकी जो छोटी बहन थी, क्या सचमुच आपको सिली लगती है? आप अपना आंसर यस या नो में लिख सकते हो, चाहे आप यस लिखो चाहे नो लिखो, दोनों आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो सकता है। बट आपको जैसे यहाँ पे नेक्स्ट वर्ड वाई दे रखा है, वाई मीन्स क्या है कि जो भी आप आंसर लिखोगे, चाहे आप यस लिखो चाहे आप नो लिखो, जो भी आंसर लिखोगे, लेकिन उसके बाद आपको सपोर्ट करना है अपने आंसर को वन सेंटेंस में, यानी कि आपको ये बताना है कि अगर आपको सिली लगती है तो क्यों लगती है वो लिखना है, अगर आपको लगता है नहीं सर वो सिली नहीं लगती है हमें तो क्यों नहीं लगती वो भी लिख सकते हो आप, ठीक है। तो जब आप रीजन लिखेंगे तभी आपको मार्क्स मिलेगा, इसलिए टू मार्क्स का क्वेश्चन है, वन मार्क्स तो यस नो लिखने का, वन मार्क्स आपको रीजन बताने का, ठीक है। तो इस तरह से आप राइटिंग वाला पोर्शन कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपका राइटिंग पोर्शन के बाद ग्रामर वाला पोर्शन है। तो ग्रामर के अंदर ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपको पूछा जा रहा है कि write the rhyming word of hill. अब हिल जो है, हिल का आप राइमिंग वर्ड लिख सकते हैं, हिल, चिल, ठीक है, बिल, ये सब क्या हो गए, इसके राइमिंग वर्ड हो गए। तो हिल, चिल, बिल, इस तरह से बहुत सारे वर्ड लिख सकते हैं, लेकिन आपको एक ही लिखना है इसके अंदर, तो मैंने यहाँ चिल लिखवा दिया। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है write the similar word of stones, ठीक है, स्टोन की जगह आप जो दूसरे वर्ड आप यूज कर सकते हो, सिमिलर वर्ड, सिमिलर का सिमिलर सिमिलर का मतलब यहाँ पे ये हो गया आपको सिनोनिम्स वर्ड लिखना है इसका, ठीक है। अच्छा, उसके बाद थर्ड क्वेश्चन जो है इसमें आपको बोला जा रहा है फिल इन द ब्लैंक. अब यहाँ ब्लैंक को फिल करना है, जैसे वन डक, ठीक है, मैनी डक, ठीक है। तो आप यहाँ पे यहाँ क्या क्या करना है कि जैसे वन है, वन की जगह जैसे ये एक तरह से आप कह सकते हो सिंगुलर है, अब इसका प्लूरल लिखना है, डक का प्लूरल क्या होता है ये आपको इस ब्लैंक के अंदर लिख देना है। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि add full to make a new word. जैसे ये प्लेंटी है, ठीक है, तो यहाँ पे फुल यूज करोगे प्लेंटी तो आप इसको न्यू वर्ड क्रिएट कर दोगे, इसके अंदर आपको ऐड करके न्यू वर्ड क्रिएट कर देना है। इसी तरह जैसे फर्स्ट किया था, सेकंड में जब नीचे इसको देखोगे फिफ्थ वाले क्वेश्चन, तो एल वाई जो है इसे यूज करके आप न्यू वर्ड क्रिएट कर सकते हैं। क्वेश्चन है आपके लिए ऐसे है कि add L Y to make a new word. जैसे सॉफ्ट है तो सॉफ्ट का आप क्या बना सकते हो, सॉफ्टली बना सकते हो, तो आप यहाँ पे क्या क्या एल वाई यूज करके ऐड करके न्यू वर्ड क्रिएट कर सकते हैं। अच्छा, इतना करने के बाद आपके लिए फिफ्थ के बाद सिक्स क्वेश्चन, और सिक्स क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है add I S H to make a new word. जैसे चाइल्ड है, ठीक है, चाइल्डिश, ठीक है, I S H आपने क्या किया इसके अंदर ऐड कर दिया, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो, यानी कि चाइल्ड के बाद पीछे आप क्या करोगे I S H लगाओगे और न्यू वर्ड क्रिएट हो जाएगा और आपका ये वाला क्वेश्चन भी। उसके बाद नेक्स्ट आपके लिए बोला जा रहा है कि सेवंथ के अंदर circle the describing word in the given sentence. अब इसमें डिस्क्राइबिंग वर्ड क्या है ये आपको बताना है। जैसे सेंटेंस को रीड कर लें, dog is a loyal animal, तो जो लॉयल वर्ड है ये क्या है, डिस्क्राइबिंग वर्ड है, तो हम लोग क्या करेंगे इसमें सर्कल बना देंगे और अपना आंसर कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट आपको बोला जा रहा है एट्थ क्वेश्चन के अंदर कि सर्कल द एक्शन वर्ड. अब एक्शन वर्ड कौन सा है ये आपको आइडेंटिफाई करना है इस क्वेश्चन के अंदर। तो जैसे you will come with me, अब जैसे कम है, कम क्या हो गया, एक्शन वर्ड हो गया, तो आप इसने क्या करना है इसको आपको सर्कल बना देना है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट आपको नाइन्थ में बोला जा रहा है चेंज द जेंडर. जैसे मदर है, मदर का आ, क्या लिख सकते हो, फादर लिख सकते हो, तो यहाँ पे जैसे जेंडर चेंज करने वाला क्वेश्चन है तो आप कर सकते हो इसे बहुत ईजिली। और नेक्स्ट आपको लास्ट में बोला जा रहा है write the opposite word. Up है, आपका आप लोग जानते हो, गेम भी खेलते हो ना, अप डाउन, तो आपका क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा, तो आप यहाँ डाउन लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये जो टेंथ के टेंथ क्वेश्चन जो ग्रामर वाले पोर्शन में इसे पूरा कंप्लीट कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्रिएटिव राइटिंग वाला पोर्शन, यानी कंपोजिशन वाला पोर्शन, जिसके अंदर आपको ये question two different different question आपको देखने को मिल रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि write five sentence about a dog. Dog के ऊपर आपको फाइव सेंटेंस लिखना है। देखो फाइव के फाइव सेंटेंस लिख लोगे तब जाके आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे। तो अच्छे से किसी भी डॉग या जो भी पेट एनिमल्स है जिसमें डॉग है उसके बारे में आप लिख दीजिए। और इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें आपको बोला जा रहा है write five sentences about your sister. आप अपनी बहन के बारे में, छोटी या बड़ी जो भी आपकी सिस्टर है उनके बारे में आप फाइव सेंटेंस लिखिए। तो ये फाइव फाइव सेंटेंस लिखने वाले क्वेश्चन है, यानी कि इस टाइप की जो टॉपिक है इसकी अगर घर पे प्रैक्टिस आप कर लोगे तो टॉपिक कैसा भी आए तो अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो वहां पे भी आप सेंटेंस क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब आप लोग घर पे बैठ के थोड़ी सी प्रैक्टिस करिए और फाइव की जगह टेन सेंटेंस लिख के प्रैक्टिस करिए, ताकि एग्जाम में अगर फाइव सेंटेंस लिखने के लिए आए तो अब आप बहुत कंफर्टेबल रहें और अच्छे से अपने आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर पाएँ, ठीक है। तो मैं तो आपको कहूंगा घर पे जब प्रैक्टिस करें तो फाइव की जगह टेन सेंटेंस की प्रैक्टिस करिए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है आपका है स्पेलिंग वाला पोर्शन। तो स्पेलिंग वाला पोर्शन में जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है fill in the right letter to make a meaningful word. अब देखो यहाँ पे ना कुछ मिसिंग है, लेसन्स, ठीक है। तो जब आप जैसे ऐड कर दोगे लेटर एस एस ये ऐड कर दोगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, एक मीनिंगफुल वर्ड क्रिएट हो जाएगा। अब यह डंकी की स्पेलिंग तो दे रखी है, बीच में स्पेस गायब कर रखा है, जो लेटर गायब करके स्पेस दे रखा है, तो आप डंकी लिखना चाहो तो डंकी लिख सकते हो, ठीक है। पूरा ये कंप्लीट कर लोगे तो आपका ये आंसर भी कंप्लीट हो जाएगा। उसका नेक्स्ट जो थर्ड है ये मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ। अब आप लोग मुझे बताइए यहाँ पे चलो एक थोड़ा सा हेल्प कर देता हूँ, पोस्ट लिख देता हूँ मैं। अब पोस्ट के बाद यहाँ पे कौन सा लेटर यूज़ करोगे जो ये कंप्लीट वर्ड बढ़ जाएगा, बन जाएगा, ठीक है। तो कमेंट करके मुझे भी बताना इसका आंसर क्या है, ठीक है। पोस्ट बता दिया, पोस्ट जो डिलीवर करने वाले को क्या बोलते हैं, ठीक है, उसे आप लिख करके मुझे भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा आंसर क्या है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि place these letter in their right order to make a meaningful word. अब देखो ये ना जंबल करके दे रखा है आपको, अनजंबल करना है ताकि एक मीनिंगफुल वर्ड क्रिएट हो जाए। तो जैसे आर ई डी ई, तो रीड लिखना अगर मुझे है तो ये क्या हो जाएगा, एक तरह से एक बोल सकते हो कि एक मीनिंगफुल वर्ड क्रिएट हो गया। फ्लो अगर मुझे लिखना है तो मैं यहाँ एफ एल ओ डब्ल्यू लिखूंगा तो कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि इनकी ऑर्डर गलत थे, हमने क्या किया, इसे रीअरेंज करके अपना आंसर लिख लिया, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे कंप्लीट भी कर सकते हो। उसके बाद लास्ट पोर्शन है आपके इस क्वेश्चन पेपर के अंदर राइटिंग वाला पोर्शन, जिसके अंदर राइटिंग पोर्शन के अंदर आपको बोला जा रहा है कि जो आपको ये जो पैसेज दे रखा है इसको आपको दोबारा रीराइट करना है, कर्सिव राइटिंग में लिखना है, बिल्कुल मिस्टेक नहीं करनी है, क्योंकि आप इसे देख के लिखेंगे, अगर फिर भी मिस्टेक करेंगे तो आपको पूरे मार्क्स नहीं मिलेगा। तो अच्छे से इसको एक बार रीड कर लीजिए और उसके बाद दोबारा से इसे देख करके लिख लीजिए। अच्छी हैंड राइटिंग होगी, अच्छे से लिखेंगे विदाउट मिस्टेक तो आपको फाइव में से फाइव मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप का ये क्वेश्चन पेपर था जिससे मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करिए, ठीक है। यही मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे कि वीडियो को लाइक जरूर करा करें ताकि आपको आपके ये पता लगे मुझे कि आपको वीडियो पसंद आ रही है, तो ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ सकूँ। चैनल friendspreparation को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके। इसके अलावा मेरा एक और चैनल है, Second Channel, जो कि मेरे नाम से है, मिस्टर कृष्णा शाह, इसे भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए ताकि जब भी मैं यहाँ वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। देखिए PT 2 Question Paper से रिलेटेड एक प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर रखी है मैंने, जहां आपको सारे क्वेश्चन पेपर की वीडियो की लिंक मिल जाएंगे, आप उसे देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन एक बार जरूर करिए। आप लोग मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और WhatsApp पे भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, उन सब का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, जहाँ पे आप मैसेज करके अपने डाउट्स वगैरह डायरेक्टली चैट पर आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, ठीक है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.